Hi guys, this is Bharti and welcome to my channel Dream Maths। और हम डिस्कस करेंगे linear equation in two variables को कैसे सॉल्व करते हैं। ध्यान से करेंगे, बहुत ईजी है, बहुत मजा आएगा आपको क्वेश्चंस करने में। टू वेरिएबल्स वन वेरिएबल, ये क्या चीज़ है? देखिए लास्ट क्लास हमने क्या डिस्कस किया था कि two upon x minus three upon x is equals to five. For example मैंने की इक्वेशन ले ली, तो इसको आप कैसे सॉल्व करते थे? इसको सॉल्व करके आप मुझे x की वैल्यू देते थे, ठीक है। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ x होता था, मींस वन वेरिएबल होता था। So this is linear equation in one variable. Clear है चीज? क्योंकि इसमें सिर्फ x की वैल्यू निकालनी होती थी तो ये linear equation in one variable है। आज जो हम क्वेश्चंस करेंगे उसमें x और y दोनों की वैल्यूज निकालनी है, x भी प्रेजेंट है y भी प्रेजेंट है, तो ये किसके क्वेश्चंस हुए? Linear equation in two variables के। क्लियर है चीज? बहुत इजीली क्वेश्चंस करेंगे। देखो सेकंड क्वेश्चन में भी x भी है और y भी है, तो ये भी क्या हुआ? Linear equation in two variable. इसमें भी x भी है y भी। तो हमने आज जो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं वो लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स में करने हैं। कल जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम linear equation in three variables भी डिस्कस करेंगे, जहां पे आपके पास x, y, z आपको तीनों की वैल्यूज निकालनी है, ठीक है। तो वन वेरिएबल सिर्फ एक x की वैल्यू निकालनी है। वन वेरिएबल मतलब या तो x दिया होगा या फिर y या फिर z, मतलब एक इक्वेशन में एक ही वेरिएबल हो सकता है। टू वेरिएबल का मतलब x और y एक साथ इक्वेशन में आएंगे। थ्री वेरिएबल्स का मतलब x, y, z तीनों एक साथ इक्वेशन में आएंगे। So this is all about linear equation in one variable, मतलब एक ही वेरिएबल होगा, चाहे x हो चाहे y हो चाहे z हो, कुछ भी हो सकता है। मतलब two by x minus three by x five भी हो सकता है, two by y three by y equal to five भी हो सकता है, है ना। X में हो चाहे y में, वो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर x में है तो पूरी इक्वेशन x में ही हो, तो इसे कहते हैं linear equation in one variable. Y में है तो पूरी इक्वेशन y में ही हो, ये भी linear equation in one variable ही है। इसमें x y दोनों है, दो वेरिएबल है, तो linear equation in two variables, ठीक है। थ्री वेरिएबल्स वाले कल करेंगे हम क्वेश्चंस। अब देखो उनको सॉल्व कैसे करते हैं, बहुत ईजी है, ध्यान से समझना। देखो two x plus three y equal to ten है मेरे पास, और यहाँ पे three x plus two y equal to ten. सबसे इजी वे बता रही हूँ, ध्यान से समझना। यहाँ पर देखो x के साथ क्या है टू, और यहाँ पे x के साथ क्या है थ्री। इस वाले x के साथ जो है वो ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए और यहाँ जो x के साथ है उसको नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, बस इतना सा काम करना है। क्या टफ है ये? देखो यहाँ पे x के साथ क्या था थ्री, तो ऊपर वाली इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ऊपर वाली इक्वेशन में x के साथ टू था, अगर x के साथ टू है ना तो नीचे वाली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। दैट विल बी, पूरी इक्वेशन को थ्री से करते हैं, that will be six x plus nine y equal to thirty, और ये क्या बनेगा six x plus four y equal to twenty. मैंने ऐसे क्यों किया कि जो नीचे x के साथ था उसको ऊपर वाली इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर दिया, जो ऊपर x के साथ था उसको नीचे वाली इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर दिया। मैंने ऐसा क्यों किया?
ताकि ये सिक्स एक्स सिक्स एक्स जो है वो सेम हो पाए और मैं इसे कैंसिल कर पाऊँ। अभी बताती हूँ मैं, पहले ये बात बताऊँ, मैंने सिर्फ इक्वेशंस लिखी और मैंने नीचे जो था थ्री उसको ऊपर मल्टीप्लाई करा और ये टू को नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बहुत ईजी है। चलें आगे, यहाँ तक समझ आया। आगे देखो ये बना six x plus nine y equal to thirty और क्या था यहाँ पे six x plus four y equal to twenty. Twenty एक बार चेक कर लें, मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, नहीं बिल्कुल सही है। अब आगे देखो मैं क्या करूंगी, यहाँ पे साइन चेंज करूंगी। अगर ये प्लस है तो इसके नीचे माइनस लिख दो, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा मतलब प्लस है इसके नीचे माइनस लिख दो, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा मतलब प्लस है इसके नीचे भी माइनस लिख दो। जो नीचे वाली इक्वेशन में साइंस है उसको चेंज कर दो। यहाँ पे प्लस था मैंने माइनस लिख दिया, इस प्लस का भी मैंने माइनस लिख दिया और इस प्लस का भी मैंने माइनस लिख दिया। क्लियर है ये चीज? अब ध्यान से देखना, साइन चेंज करने का मतलब है कि जो नीचे वाली इक्वेशन में हमारे पास टर्म्स है अब उनके साइन वो ही हो गए जो मैंने चेंज किए। अभी समझाती हूँ कैसे। ये देखो यहाँ पे तो ऊपर वाले तो सेम है, ये प्लस सिक्स एक्स ये माइनस सिक्स एक्स, ये तो कैंसिल हो गए, क्या आएगा जीरो, लिखने की जरूरत नहीं है। Plus six x minus six x cancel हो गए। अब यहाँ पे देखो plus nine y minus four y, four y का साइन अब प्लस नहीं रहा, जो मैं चेंज करके लाई वो उसका साइन बन गया। तो plus nine y minus four y, plus minus minus, nine में से फोर गए फाइव वाई, और यहाँ पे साइन नाइन बड़ा है उसका साइन प्लस है तो यहाँ पे क्या आएगा plus five y is equals to, plus का थर्टी है जिसका कोई साइन नहीं होता मतलब उसके साथ प्लस है, तो plus thirty minus twenty, plus minus minus, thirty में से ट्वेंटी गए टेन, थर्टी बड़ा है तो प्लस ही साइन आएगा। ठीक है, प्लस साइन लिखने की जरूरत नहीं होती, लेकिन मैं आपको साइन एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे लिख रही हूँ। तो मेरे पास बेसिकली फाइव वाई क्या आ गया, टेन, वाई क्या आ गया, ये फाइव इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाके क्या हो जाएगा divide, that is two, means y की वैल्यू मेरे पास टू आ गई। इसमें कोई दिक्कत, बहुत सिंपल है। जस्ट मैंने क्या किया, यहाँ पे जो नीचे x के साथ था ऊपर वाली इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर दिया और ऊपर जो x के साथ था उसको नीचे वाली इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर दिया। इनको मल्टीप्लाई करने के बाद मैंने ये इक्वेशन के साइन चेंज किए जो नीचे लिखी हुई थी, इनको प्लस माइनस जैसे करना था करा, मुझे y की वैल्यू क्या मिल गई टू। अब बहुत सिंपल है, आपके पास इक्वेशन थी ना two x plus three y is equals to ten और three x plus two y equal to ten. चाहे आप फर्स्ट इक्वेशन में y की वैल्यू डाल दो, चाहे आप सेकंड इक्वेशन में डाल दो, आपकी मर्जी। मैं फर्स्ट में डाल रही हूँ, that is two into x plus three into y की वैल्यू क्या है टू, तो मैं y के प्लेस पे टू डाल रही हूँ equal to ten. Two x plus six is equals to ten, two x is equals to that is ten minus six, क्योंकि सिक्स यहाँ ऐड हो रहा है उधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। Two x is equals to four, x is equals to four by two, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई और उधर जाके डिवाइड, तो x की वैल्यू भी क्या आ गई टू।
मीन्स इसमें x भी टू है, y भी टू। तो यहाँ पे मुझे सॉल्व करने का मतलब मुझे x y की ही वैल्यू निकालनी थी और मैंने निकाल दी x to Y to, यही इसका आंसर है। बताओ कहाँ से टफ है क्वेश्चन? बहुत इजी है, स्टेप बाय स्टेप चलना, आपको समझ आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं, solve for x and y. इतना इजी वे से क्वेश्चन करवा रही हूँ, मतलब आपको मजा आ जाएगा क्वेश्चन करने में। देखो मैं वन बाई एक्स है यहाँ पे, मतलब थ्री बाई एक्स लिखा है सपोज, है ना, यहाँ पे लिखा है, ये x तो ऊपर हो ना, फिर तो मैं ऐसे ही क्वेश्चन कर लूँ, फिर तो मेरे लिए बहुत ईजी है जैसे मैंने अभी किया था। लेकिन x तो नीचे है, तो मैं क्या करूंगी, put one by x is equals to u and and one by y को we put कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थ्री बाई एक्स लिखा है, मैं इसको लिख दूँ three into one by x, तो भी देखो थ्री वन दा थ्री, ये थ्री बाई एक्स ही बनेगा ना, ये बात क्लियर है। थ्री बाई एक्स को लिख दूँ three into one by x, मतलब उसने थ्री बाई एक्स ही बनना है, तो थ्री बाई एक्स को लिख सकते हैं three into one by x is equals to three u, क्योंकि वन बाई एक्स को तो मैं you put करने को कह रही हूँ। समझ आई ये चीज? आगे देखो ये क्या लिखा है, two by y, two by y is equals to two into one by y, और वन बाई वाई मैंने क्या लिया है, we, means ये क्या बन गया टू we. ये चीज क्लियर है? मतलब ये मेरे पास three u plus two v equal to thirteen बन गया। सिमिलरली ये मेरे पास five u minus three v equal to nine बन गया। यहाँ तक क्लियर है? चले आगे, मतलब ये three u plus two v equal to thirteen and five u minus three v equal to nine, इसको सॉल्व करना है। ये जो हमें अजीब सी इक्वेशन नीचे एक्स वाई में दिख रही थी वो मेरी सिंपल सी इस you we में चेंज हो चुकी है। अब सिंपल सा फटाफट से करते हैं, इसको करेंगे फाइव से मल्टीप्लाई, इसको थ्री से, क्योंकि नीचे वाली इक्वेशन के पास फाइव है, मैंने इसे फाइव से मल्टीप्लाई किया और यहाँ पे थ्री था तो नीचे मैंने थ्री से मल्टीप्लाई किया। पहली जो टर्म होती है उसके कोफिशिएंट देखते हैं। कोफिशिएंट का मतलब है u के साथ क्या है थ्री, तो u का कोफिशिएंट थ्री है। U के साथ यहाँ क्या है फाइव, u का कोफिशिएंट फाइव है। जो नीचे वाले टर्म का कोफिशिएंट होता है उसको ऊपर दे देते हैं और जो ऊपर वाले टर्म का कोफिशिएंट होता है उसको नीचे। That will be fifteen u plus ten v equal to thirteen, five the sixty five, five three the that is five था ना यहाँ पे, हाँ जी, fifteen u minus nine v, nine three the twenty seven, ठीक है। अब इसके बाद साइन चेंज, यहाँ ऊपर माइनस है तो नीचे प्लस आ जाएगा, यहाँ पे कुछ भी नहीं है मतलब प्लस है तो मैं यहाँ माइनस लिख रही हूँ, यहाँ पे क्या है कुछ भी नहीं मतलब प्लस होगा, यहाँ पे भी मैं माइनस लिख रही हूँ। ये चीज क्लियर है? चले आगे। अब देखो ये प्लस में है ये माइनस में है, प्लस माइनस कैंसिल, क्योंकि अब इसका साइन माइनस हो गया चेंज करके, अब ये प्लस नहीं देखना, एक प्लस में एक माइनस में। बताओ प्लस थ्री माइनस थ्री क्या होता है, जीरो ना, प्लस माइनस माइनस थ्री में से थ्री गए जीरो, तो ऐसे ही एक प्लस फिफ्टीन यू एक माइनस वो खत्म हो गया। आगे देखो प्लस प्लस प्लस, अब ये माइनस नहीं देखना, जो साइन चेंज होके आया that is plus, plus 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 ten plus nine that will be nineteen is equals to, यहाँ पे क्या है प्लस है, कुछ नहीं मतलब प्लस है, plus minus minus sixty five minus twenty seven करके आंसर निकालना। क्लियर है चीज, that will thirty eight. Now nineteen v is equals to thirty eight, ये नाइनटीन इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा divide, that is this. Now nineteen to the thirty eight, v की वैल्यू क्या आ गई टू। इसमें कोई दिक्कत, बहुत आराम से स्मूथली कर लिया। इस जो नीचे एक्स वाई था बड़े आराम से मैंने यूवी में चेंज किया और क्वेश्चन कर लिया, ठीक है। अब v की वैल्यू टू आई है, चाहे आप फर्स्ट इक्वेशन में डालो चाहे सेकंड में, आपको आपके u की वैल्यू मिल जाएगी। इक्वेशन क्या है देखो, थ्री यू क्या लिखा है, थ्री यू लिखा है plus two v is equals to thirteen, ठीक है जी। V की वैल्यू क्या आई है two, three u plus four is equals to thirteen, three u thirteen minus four will be nine, u is equals to nine by three that will be three, क्योंकि थ्री मल्टीप्लाई और था इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो u की वैल्यू थ्री आई है। हाँ जी क्वेश्चन खत्म नहीं, यहाँ पे क्या लिखा था solve for x and y, मतलब मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, x की y की, पर मेरे पास तो u की वैल्यू आई है, v की वैल्यू आई है, x y की कैसे आएगी? मेरे पास u क्या था वन बाई एक्स, अगर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके देखा जाए तो u x is equals to one आ जाएगा, क्योंकि u के नीचे तो मैं वन लिख सकती हूँ, कुछ नहीं है तो। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी, that is one by u. जो u यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा था उधर जाके डिवाइड हो गया, मतलब अगर मुझे x की वैल्यू चाहिए तो वन बाय यू होगी, that is x is equals to one by three. और ऐसे ही सिमिलरली मेरे पास v क्या था वन अपॉन वाई, यहाँ पे क्या कर दो वन डाल दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, that is v y is equals to one. अब मुझे y की वैल्यू निकालनी है, y को यहीं रखो, v इधर मल्टीप्लाई और उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, मतलब y is equals to one by v, तो जो y की वैल्यू है वो one by two, that's it, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट बहुत इजी क्वेश्चन है, देखो solve the equations this equal to this equal to this. यहाँ पे तीन टर्म्स दे रखी हैं, वो इक्वल दे रखी है, आपने सॉल्व करना है इक्वेशन। सॉल्व का मतलब आपने x की वैल्यू निकालनी है एंड y की वैल्यू निकालनी है। बहुत इजी, देखो पहले मैं क्या करूंगी, मैं फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को कंसीडर कर लेती हूँ। किसको, फर्स्ट और सेकंड को। देखो ध्यान से, five x plus six y minus seven upon two is equals to two x plus five y plus three upon three. इसका क्या कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। क्या कर दो, cross multiply, that will be fifteen x plus eighteen y minus twenty one is equals to four x plus four, ten y, sorry that will be plus six. मतलब मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, इस पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया और इस पूरी इक्वेशन को टू से, क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लाई में थ्री इधर जाएगा और टू इधर। ये चीज क्लियर है।
अब आप इसकी एक इक्वेशन बना दीजिए, कैसे देखो, अब क्या करो, fifteen x plus eighteen y minus twenty one minus four x minus ten y minus six equal to zero. ये जितने भी थे मैं लेफ्ट हैंड साइड ले आई, लेकिन सबके साइन चेंज हो गई, ये प्लस वाला इधर आके माइनस, ये प्लस वाला भी इधर आके माइनस, और ये प्लस वाला भी इधर आके क्या होगा, माइनस होगा। That will be fifteen x minus four x, वो क्या बन जाएगा, इलेवन एक्स। आगे देखो eighteen y minus ten y, eighteen minus ten वो क्या हो जाएगा, that is eight y plus eight y. अब ध्यान से देखो, उसके बाद minus twenty one minus six, that will be minus twenty seven equal to zero. ये आपके पास एक इक्वेशन बन गई, इसको बॉक्स में डाल के रख लो। हाँ जी, नेक्स्ट देखो, ये तो जब मैंने ये फर्स्ट और सेकंड को इक्वल लिया तो इक्वेशन बनी। अब मैं सेकंड और थर्ड को इक्वल लूंगी, वहां से एक इक्वेशन आएगी मेरे पास। देखो इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लाई और ये क्रॉस मल्टीप्लाई, जब आपको तीन टर्म्स इक्वल दी हुई है, पहले फर्स्ट टू को कंसीडर करके इक्वल, उनसे एक इक्वेशन निकालो, और फिर सेकंड थर्ड को इक्वल कंसीडर करके उससे एक इक्वेशन निकाल लो, दो इक्वेशंस आ जाएंगी, उन दो इक्वेशन को सॉल्व करके आपको एक्स वाई की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, चले आगे देखो अब that is two x plus five y plus three upon three is equals to eight. Properly and आराम से कर रहे हैं, क्वेश्चन में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई, इस पूरी इक्वेशन को जब क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगी मतलब ये टू इससे मल्टीप्लाई होगा, तो मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ that is four x plus ten y plus six, यहाँ पे twenty four minus twelve x plus nine y, क्योंकि ये थ्री इस पूरी टर्म से मल्टीप्लाई हुआ है। क्लियर है ये चीज। नेक्स्ट देखो, जैसे उसमें किया था, ये सारे टर्म्स एक साइड ले आओ, दैट विल बी देखो four x plus ten y plus six minus twenty four plus twelve x minus nine y equal to zero. अब देखो यहाँ पे क्या है फोर एक्स और यहाँ पे क्या है twelve x, four plus twelve हो रहा है, दैट विल बी कितना हो जाएगा सिक्सटीन एक्स। आगे देखो ten y and that is minus nine y, that is plus y, और यहाँ पे plus six minus twenty four that will be minus eighteen equal to zero. Means मेरे पास क्या आ गया sixteen x plus y minus eighteen equal to zero. ये मेरी सेकेंड इक्वेशन आ गई। तो फर्स्ट इक्वेशन ये थी, सेकेंड इक्वेशन ये आ गई। अब इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यूज निकालूंगी। क्लियर है चीज। नाउ अब फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन देखो क्या थी, eleven x plus eight y, पहले हम eleven x plus eight y equal to twenty seven लिख लें, ये माइनस वाला तो जाके प्लस हो गया। नीचे देखो sixteen x plus y is equals to eighteen. ये आपके पास दो इक्वेशंस आ गए जिनको आपको सॉल्व करना है। मैं इसको आपको बता रही हूँ सॉल्व कैसे करना है, आप करोगे, आपको कैलकुलेटर्स अलाउड हैं। दैट इज अगर आपके पास eleven x plus eight y है और यहाँ पे इक्वल टू ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, और यहाँ पे क्या था sixteen x plus y is equals to क्या है यहाँ पर, इज इक्वल्स टू 18। आपने इस पूरी इक्वेशन को ध्यान से देखो, या तो आप x के कोफिशिएंट्स को मल्टीप्लाई करते हो या फिर y के कोफिशिएंट्स को भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। ठीक है, आप में से कुछ बच्चे करेंगे मैम यहाँ पे नीचे 16 लिखा है, इसको पूरे को 16 से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे 11 लिखा है, इस पूरे को 11 से मल्टीप्लाई करते हैं। बच्चे कर सकते हो, कैलकुलेटर्स अलाउड है, कोई दिक्कत नहीं, आप पूरी इक्वेशन वैसे भी सॉल्व कर सकते हो। मैं आपको एक और ईजी वे बता रही हूँ, अगर आप 11 और 16 बड़े नंबर है जैसे आप कह रहे हो, जिसको मल्टीप्लाई करना आपको लग सकता है कि हाँ मिस्टेक हो सकती है, वैसे कैलकुलेटर्स अलाउड है, बट फिर भी मैं आपको एक और सिंपल सी चीज़ बता रही हूँ बच्चे, आपके पास अगर आप x के कोफिशिएंट से नहीं मल्टीप्लाई करना चाहते तो y के कोफिशिएंट से भी कर सकते हो। Y का क्या है यहाँ पे 8, यहाँ पे y का कोफिशिएंट क्या है 1, तो जो ऊपर वाला 8 है उसको नीचे मल्टीप्लाई कर दो और जो y के साथ यहाँ कुछ नहीं मतलब 1 है उसको ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, इससे भी आप क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो। या तो x के कोफिशिएंट्स नीचे वाले को ऊपर से और ऊपर वाले को नीचे से कर दो। अब मुझे यहाँ पे 11 16 बड़े नंबर लग रहे हैं तो मैंने y वाले से कर दिया, y वाले का नीचे कोफिशिएंट 1 है, ऊपर 1 से मल्टीप्लाई कर दिया, और y वाले का ऊपर कोफिशिएंट 8 है, मैंने उसको नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। आई होप आपको क्लियर है, आप x के कोफिशिएंट से भी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर सकते हो, y के कोफिशिएंट से भी सेम आंसर्स आएंगे। ठीक है, that will be 11x plus 8y 27 और 16 8, that will be 128x plus 8y is equals to 18 into 8, उसमें क्या आ जाएगा that is 144। अब आप साइन चेंज कर दीजिए, ये y कैंसिल होगा, जिसके कोफिशिएंट सेम करते हैं वही कैंसिल होता है, क्योंकि y वाले मैंने मल्टीप्लाई किए थे ऊपर नीचे, तो अब यहाँ पे प्लस माइनस y कैंसिल होगा। ठीक है, अब देखो 128 11 ये प्लस में है, ये माइनस में, प्लस माइनस माइनस, 128 में से 11 माइनस करना है, दैट विल बी कितना आ जाएगा 117x इज इक्वल्स टू, और साइन किसका आएगा माइनस का, क्यों? क्योंकि 128 बड़ा है और उसका साइन क्या है नेगेटिव। यहाँ पे भी देखो प्लस माइनस माइनस 144 में से 7 गए, दैट विल बी 117। ये भी नेगेटिव का आएगा क्योंकि 144 बड़ा है और इसका साइन क्या है नेगेटिव। अब 144 का साइन जो उसके साथ है वो नहीं काउंट होता, जो हम चेंज करके लिखते हैं नीचे वाले इक्वेशन में वो उसके साइन बन जाते हैं। तो यहाँ पे भी क्या आएगा माइनस, माइनस से माइनस कैंसिल, 117x is equals to 117। यहाँ पे x के साथ 117 मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, लो जी कर दिया, ये कैंसिल हो गया, x की वैल्यू क्या आ गई 1 आ गई। सिमिलरली आप यहाँ पे बस x की वैल्यू डाल दो, that is 11 plus eight y equal to twenty seven. मैंने x के प्लेस पे 1 डाल दिया, 11 इंटू वन इलेवन ही होगा। Eight y is equals to twenty seven minus eleven, that will be आपके पास क्या आ जाएगा 16 इक्वल टू, यहाँ पे y is equals to sixteen by eight, y की वैल्यू क्या आ गई 2, y 2 आ गया, x 1, यहाँ कोई डाउट?
क्लियर हुई ये चीज? मतलब अगर आप y के कोफिशिएंट को सेम करना चाहो वो भी कर सकते हो, मींस जो नीचे y का कोफिशिएंट है उसको ऊपर वाली इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर दो और जो ऊपर y का कोफिशिएंट है उसको नीचे वाली इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर दो, तो भी आप x y की वैल्यूज निकाल सकते हो। वो आप पे टोटली डिपेंड करता है। अगर आप यहाँ पे भी x के सेम करना चाहो कि इसको 16 से इसको 11 से, तो भी आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेटर से आप कर सकते हो। लेकिन जब मैंने 8 से किया बिना कैलकुलेटर के भी हो गया। ठीक है, आई होप आपको क्वेश्चंस क्लियर हुए हैं। अगर आपको मजा आया क्वेश्चंस करने में, आपको कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हुआ, तो वीडियो को लाइक कर देना, मुझे पता लग जाएगा कि आपको अच्छे से क्वेश्चंस क्लियर हुए। I hope you like this video. If you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.